हाई फ्रेंड्स वेलकम बैक टो माई चाइनल आई होप आप सब अच्छे होगे यह देखिए फ्रेश स्टॉप फिर से फूल रोस्टेट का आ चुका है बहुत ज़्यादा फ्रेश है अर्दी है क्रेंची भी उतना है इस बार इस तरह के चंग्स आये हुए है बिग चंग्स देख लीजिए इस तरह के चंग्स से बहुत ज़्यादा फ्रेश है और अर्दी है देख लीजिए यह देखिए इस तरह के चंग्स है इससे ज़्यादा बिग चंग्स नहीं आए है इस तरह के चंग्स है देखिए यह देखिए यह कितना बिग है इससे बिग नहीं मिलेग अब देख सकते हों और ऊप्रैश है बिल्कुल भी देख लीजे इस तरह की चंग्स ऐवीलिबल है औहकर है यह फूल डॉस्टेड है वह यह हाफ रोस्टेड नहीं है यह red nukumat मिक्स आता है इस सोगह से half roasted जैसा दिखता है अब यह half roasted नहीं है यह full roasted है आप देख सकते हो इस तरह कि red nukumat इसमेm big big chunks आये हुए है यह full roasted है fresh है बहुत अर्दी है देखें यह कितना अच्छा और fresh chunks है red nukumat का आप देख सकते हो देखिए देख लिजिए ठीक से बता रही हूँ इस तरह red है अंदर से और इस तरह के chunks available है ओफर खतम हो चुका है दिवाली ओफर खतम हो चुका है पर फिर भी हम आपको ये clay कम ही price में देगे 180 रुपीज विचिपिंग नहीं देगे आपको 170 रुपीज विचिपिंग देगे 170 रुपे विचिपिंग रेगूरलर प्राइज अपना 180 रुपे है इस तरह के medium chunks भी इसमें available है ज्यादा big chunks नहीं है मेरे पास में बहुत कम है जिस तरह के मैंने बताए है medium chunks इस तरह के chunks आए हुए है ज्यादा अच्छे है अर्दी है crunchy है बहुत gritty नहीं है देखिए ये तो मिट्टी है एक हाथ पिस gritty आ सकता है वो नहीं बोल पाऊंगी में पर बिल्कुल gritty तो नहीं है gritty means क्या होता है customer बोलता है gritty है gritty यानि इसमें grittiness तो नहीं है पर एक हाथ chunks में एक हाथ chunks में stone आ सकता है क्यों तो बारिश का समय था इस वज़े से हमें पता नहीं कितने chunks कैसे आते है क्या है सभी क्या हम check नहीं कर पाते है इस वज़े से बोल रही हूं और कुछ नहीं सभी chunks हम check नहीं कर पाते है कि अंदर से किस तरह है ठीक है बाहर से तो अच्छे लगते है बाहर से clay अच्छी दिखती है फिर भी हम ये check करकर ही देते है आपको ग्रिटी है यह नहीं है तो आप देख सकते हो इस तरह के chunks अवेलेबल है आप देख लो और friends बहुत से customer बोल रहे है मतलब बोल रहे थे मुझे comment में और whatsapp पर भी तो मगमिट्टी देखिए बहुत से seller इस तरह बता कर मगमिट्टी दे रहे है बहुत से seller बोल रहे कि यह मगमिट्टी बिलकुल नहीं है मगमिट्टी ऐसी आती ही नहीं है मगमिट्टी शाइन करती है अंदर से दिखने में चिकनी होती है खाने में चिकनी नहीं होती है दिखने में अंदर से चिकनी होती है आप उसको ऐसा करोगे हाथ लगाओगे तो अंदर से आपको चिकनाई महसूस होगी इस तरह की होती है चिपकती नहीं है मगमिट्टी बिल्कुल भी और क्रेंची हो तो उसका स्वाद अलग ही होता है रोस्ट होती है बहुत अच्छी तरह से वो तो उसका अर्दीनेस बहुल जादा अच्छा होता ह है फूल रोस्टेट से भी ज्यादा अच्छा मगमिट्टी का टेस्ट होता है और थोड़ी सॉफ्ट होती है वो खाने में क्रंची विच सॉफ्ट है ज्यादा हाड नहीं आती है मगमिट्टी यह मगमिट्टी नहीं है तो प्लीज आप बहुत से कस्टमर जिसे मगमिट्ट बोल कर ये बहुत से सेलर ने सेल कर दिया है पता नहीं अब में सभी सेलर का नहीं बोल सकती हूँ जिसका अपना बिजनेस है उन्हें जो मिलेगा वो सेल करेगा मैं किसी को कुछ बोल नहीं सकती हूँ पर मगर ये मगमिट्टी नहीं है मुझे मगमिट्टी की पहचान सरफ कस जैसे तरह होती है मुझे उन्से भी कोई एशु निकि कोई सेल कर रहा है और रहा सवाल यह की ये मगमिटी नहीं है ये फूल रोस्टड है इस तरह की चंग्च शायद शॉटिंग करकर दे रहे होगे पता नहीं मुझे तो कस्टमर सटिस्फाइ नहीं हो रहे हैं तो मैं उनको बता दू यह मगमिटी नहीं है मग मिट्टी का में वीडियो फिर से डाल दूंगी आपको एक प्लेट में लेकर मग मिट्टी आपको तोड़कर पानी में डालकर बता दूंगी किस तरह होती है ठीक है फ्रेंड्स तो जल्दी जल्दी ओडर कीजे 170 रुपे विच शीपिंग है यह 170 रुपे विच शीपिंग फूल रोस्टेट फ्रेश स्टॉक हाफ रोस्टेट का भी स्टॉक आया हुआ है सभी का अलग अलग हम वीडियो बनाएगे और मैं आपको यह बता दू आपको क्ले कैसी लगती है आप हमें कमेंट में जरूर बताइए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजे लाइक जरूर क फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई फ्रेंड्स